हेलो एंड welcome दोस्तों। तो इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि Groww app में कैसे हम government securities के etf में और bond etf में निवेश करते हैं और इसको हम लाइव आपको करके दिखाएंगे इस वीडियो में और लाइव बाय करेंगे आपके सामने etf को। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे हम इसे बाय करते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली सर्च वाले ऑप्शन में जाना होगा और आपको सिंपली etf का कोड डालना होगा जो कि है L T G I L T L T gilt बीस, जो कि आपके सामने आ चुका है ऑलरेडी। तो इस पर सिंपली आपको टैप कर देना है। तो देखिए ये है government securities का etf, एक तरह का bond etf है। तो इसके थ्रू आप government securities में निवेश कर सकते हैं और इसका एक साल का रिटर्न देखेंगे तो लगभग साढ़े आठ परसेंट का रिटर्न है, जो कि एफडी से बेटर रिटर्न निकल के आता है। एफडी में आज की डेट में सात परसेंट के आसपास रिटर्न चल रहा है और यहाँ पे आपको साढ़े आठ के से ऊपर के रिटर्न देखने को मिल रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं और भी चीज़ें इसके अंदर की क्या कुछ है। तो सबसे पहले जो मेन चीज़ इंपॉर्टेंट होती है वो है वॉल्यूम। तो देख पा रहे होंगे वॉल्यूम दस लाख के ऊपर का वॉल्यूम है इसमें आज के दिन जनरेट होता हुआ, और तो एक अच्छा वॉल्यूम कह सकते हैं। बाकी आप मार्केट डेप्थ भी देख सकते हैं, अच्छी खासी है। बाकी ए यू एम साइज़ देख पा रहे होंगे तो चौदह सौ बानवे लगभग पंद्रह सौ करोड़ का इसका ए यू एम साइज़ है, जो कि अच्छा खासा मार्क ए यू एम है। और बाकी आप इसका कोड की बात की जाए तो आप यहाँ कोड देख सकते हैं L T G I L T बीस। तो इस कोड को ध्यान से देख लीजिएगा। और ये etf आया था दो हज़ार सोलह में, जो कि आपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो इस etf को हम अभी आपको लाइव बाय करके दिखाएंगे। तो चलिए अब बाय के ऑप्शन में क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर हम आपको एग्जांपल के तौर पे सौ क्वांटिटी बाय करके दिखाएं दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पे हमने सौ क्वांटिटी लिख दिया है और यहाँ पे जो कि मार्केट प्राइस चल रहा है twenty five point two six का, तो हम सिंपली मार्केट ऑर्डर पे प्लेस कर देते हैं, अदरवाइज ऑर्डर प्लेस होने में टाइम लग सकता है। तो वहीं अगर बात की जाए बाइंग चार्जेस की, तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे यहाँ पे हमें छः रुपये बाइंग चार्जेस देना पड़ रहा है, जो कि आप यहाँ रिक्वायर्ड ऑप्शन में देख पा रहे होंगे पच्चीस सौ बत्तीस रुपये की हमें रिक्वायर्ड दिखा रहा है, जो कि हमें छः रुपये एक्स्ट्रा लग रहे हैं। देखिए सौ क्वांटिटी हम बाय कर रहे हैं, वैसे तो हमें पच्चीस सौ छब्बीस रुपये ही लगने चाहिए थे, पर छः रुपये जो एक्स्ट्रा लग रहे हैं वो कहीं ना कहीं बाइंग चार्जेस के तौर पे लग रहे हैं और सेल करते टाइम भी हमें इतने ही चार्जेस लगेंगे अगर हम सौ क्वांटिटी बाय कर रहे हैं तो। तो देखिए सौ क्वांटिटी के हिसाब से चार्जेस हम बता रहे हैं आपको छः रुपये लग रहे हैं, आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से चाहे तो चार्जेस कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यानी छः रुपये बाय करते टाइम और छः रुपये सेल करते टाइम, तो छः और छः बारह, और वहीं फिर जब सेल करेंगे तो आपको डी पी चार्जेस भी पे करने होते हैं, तो तकरीबन सोलह रुपये वो, बारह और सोलह तकरीबन अट्ठाईस रुपये आपको पे करने पड़ेंगे बाय और सेल के दौरान, अगर आप अपना government securities वाला ये वाला etf सेल और बाय करेंगे तो। और ये सौ क्वांटिटी के हिसाब से है, बाकी आप जो भी क्वांटिटी बाय करेंगे उस हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। ये फॉर एग्जांपल के पर्पज़ से था, तो इस हिसाब से देख सकते हैं बाय करते समय आपको छः रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ रहे हैं। तो बाय पे हम जस्ट क्लिक कर देते हैं।
तो देखिए हमारा बाय ऑर्डर सक्सेसफुल हो चुका है और ऑर्डर डिटेल्स देखेंगे तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे सौ क्वांटिटी बाय हो चुकी है Nippon ETF long term gilt की, जो कि 25.26 पे। ये आप यहाँ देख सकते हैं, हमने यहाँ पर बाय कर दिया है और यहाँ पे अब देखिए शो करने लगा है, सौ शेयर बाय हो चुके हैं 25.26 के प्राइस पे और अभी आपका रिटर्न जीरो है क्योंकि अभी जस्ट बाय किया है, जैसा कि आपको पता ही है। तो इस etf के थ्रू आप कहीं ना कहीं government securities में अपना पैसा लगा सकते हैं और बाकी इसका एक साल का रिटर्न हमने आपको दिखाई दिया है। तो देखिए किसी भी government securities या bond etf में निवेश करने से पहले दो चीज़ आपको बहुत ही ध्यान से देखनी होती है, वॉल्यूम्स का और एयूएम साइज। तो इस etf में आपको वॉल्यूम भी ठीक ठाक देखने को मिल जाता है और साथ ही इसका मार्केट जो कहते हैं मार्केट कैप एक तरह से कहते हैं वो वो भी ठीक है, यानी एयूएम साइज। तो चौदह सौ बानवे करोड़ का एयूएम साइज है, तो एक अच्छा खासा आपको एयूएम साइज देखने को मिल जाता है। वहीं एक etf आप, आपको और बता दें जिसमें चाहे तो आप उसमें भी निवेश कर सकते हैं, वो है देखिए ये वाला etf Nippon India five year gilt. तो इस etf का प्राइस 54 है आज की डेट में और बाकी इसका भी वॉल्यूम ठीक ठाक है, पाँच लाख का वॉल्यूम है, पर इसका थोड़ा सा एयूएम जो है थोड़ा सा कम है, जो कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे एक सौ इकतालीस करोड़ का एयूएम है। देखिए मार्केट में बहुत सारे आपको government securities और Bond के etf मिल जाएंगे, पर यही दो etf हैं जिसमें आपको थोड़ा बहुत अच्छा वॉल्यूम देखने को मिलता है। अदरवाइज़ बाकी जितने भी आपको Bond देखने को मिलेंगे, bond etf या government securities etf, उसमें आपको कहीं ना कहीं वॉल्यूम का इशू देखने को मिलेगा और एयूएम साइज भी ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो वॉल्यूम तो सबसे प्रायोरिटी चीज़ है, क्योंकि अगर कहीं अगर आपने बाय कर लिया और वॉल्यूम ही नहीं है तो आप उसे सेल नहीं कर पाएंगे, कहीं ना कहीं फिर आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। तो वॉल्यूम अच्छा खासा होना चाहिए। तो दो etf हमने आपको बता दिया है, तो इन दोनों ही etf को आप कंसीडर कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए या लॉन्ग टर्म के लिए। मार्केट में अगर आपको कैश भी होल्ड करना है तो भी आप इन etf को बाय कर सकते हैं। तो एक और अच्छी बात जो कि निकल के आती है इस etf की वो ये है कि क्योंकि यहाँ पर आप Bond में इन्वेस्ट कर रहे हैं etf के थ्रू, तो यहाँ पर आपका कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं होता है, क्योंकि आप खुद से अगर Bond बाय करने जाएंगे बैंक के थ्रू तो वहाँ पर आपका कुछ लॉक इन पीरियड हो सकता है, लाइक वन ईयर, टू ईयर्स या थ्री ईयर्स। तो यहाँ पर क्योंकि आप etf के थ्रू निवेश कर रहे हैं government securities में, तो एक तरह से यहाँ पर कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं मिलता है। आप जब चाहें आप सेल कर सकते हैं और अपने पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी बात निकल के आती है। तो ये दो etf के थ्रू आप मार्केट में अपना कैश भी होल्ड कर सकते हैं, या फिर आपके पास अगर कोई एक्स्ट्रा कैश है जिस कैश पे आपको मतलब कि ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, आपको कहीं सेफ जगह पैसा लगाना है, तो इस etf को आप कंसिडर कर सकते हैं। तो इस तरह आप government securities के etf में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में पसंद दोनों आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।